हेलो नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। आप लोगों का स्वागत है अपने चैनल PAN India Educator. दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग से new vacancy आपको देखने को मिल रही है और आप लोगों को पता है कि हम वैकेंसियों के रिलेटेड आपको नोटिस प्रोवाइड कराता ही रहता हूं। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो स्वास्थ्य विभाग कल्याण मंत्रालय से ये रिलीज की हुई आपके सामने वैकेंसी चार सौ सतहत्तर देखने को मिल रही है। इसमें ऑल इंडिया की वैकेंसी रहने वाली है। इसमें बहुत कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। और इसमें एज की बात कर लेते हैं, एज इसमें अठारह से तीस साल तक, अठारह से स्टार्ट है, तीस साल तक जो भी कैंडिडेट इसमें डाल सकता है। अप्लाई डेट्स का सारा इस वीडियो में पढ़ लेते जो इसका ऑफिशियल नोटिस है वो रिलीज कर दिया गया है। आइए उस ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं, ऑफिशियल रिलीज इसका नोटिस पढ़ लेते हैं। पीडीएफ क्या है, इसमें क्या मेंशन किया हुआ है, सारा इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, ठीक है। आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। जो भी भाई बहन इस, इस चैनल पर इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, साथ ही करें बेल आइकन को ऑन, ताकि हमारी अपडेट आपको फ्यूचर में आने वाली वैकेंसियों के रिलेटेड सारा ही कुछ आपको प्रोवाइड होता ही रहे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो फाइनली हम आ चुके हैं डायरेक्ट ऑफिशियल वेब पीडीएफ उसकी निकाल ली है हमने। तो इसमें मेंशन किया हुआ है कि director general of health service से। और इसमें बात कर लेते हैं requirement notice for groups B and C posted in the institute under, मतलब कहने का मतलब यह है कि इसमें ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट रहने वाली है। और ये दस तारीख को रिलीज कर किया हुआ था ये, और ये उसका नंबर दे रखा है। और हम इसमें बात कर लेते हैं तो ये पोस्ट का कॉलम बना है, ये general S C S T O B C E W S, और इसमें मेंशन किया हुआ है ये age limit as in close date application. कहने का मतलब है कि जिस तारीख के जो फॉर्म एंड होंगे उस तारीख का आपकी डेट मतलब एज लिमिट की जाएगी, ठीक है। और एजुकेशन Qualification एक्सपीरियंस सारा इस वीडियो में जिक्र किया हुआ है। ये अलग अलग कॉलम बने हुए हैं। अगर हम बात करते हैं रिसर्च असिस्टेंट की बात कर लेते हैं, ये इसमें कॉल मतलब वैकेंसी कोई नहीं है। और इसमें बात कर लेते हैं कि इसमें है ओबीसी में, ओबीसी की तीन वैकेंसी दिखने को मिल रही है और एचएच की एक है। तो इसकी जो सैलरी जो पे मतलब सैलरी लेवल है कौन सा रहने वाला है, सैलरी लेवल इसमें है सिक्स। और इसमें कौन कौन है, इसमें master degree in relevant relevant specially इसमें जूलॉजी, इसमें अगर आपके Syllabus हैं तो आप इसमें डाल सकते हैं। एज की बात की जाए तो तीस साल तक इसमें एज है, ठीक है। टेक्नि टेक्नीशियन की अगर बात करते हैं तो इसमें दो वैकेंसी देखने को मिल रही है और सिक्स लेवल की इसमें आपको सैलरी देखने को मिल रही है, ठीक है। एज एज की बात की जाए तो इसमें अठारह से पच्चीस से आपकी एज होनी चाहिए, ठीक है। और काफ़ी अलग अलग पोस्ट पर आपके लिए वैकेंसी निकाली गई है और जो आपको चूज जो आपको अच्छे लगे उसमें आप फिल कर सकते हैं। और नीचे बात कर लेते हैं जो फी, फील्ड वर्कर है, फील्ड वर्कर की वैकेंसी देखने का काफ़ी अच्छी इसमें वैकेंसी है, नब्बे वैकेंसी है, नौ इसमें है, पाँच इसमें। और इसमें जो सैलरी पे पे रहने वाला है इसमें वन लेवल का मतलब पहला लेवल का रहने वाला है। सेकंड मतलब टेंथ स्टैंडर्ड फॉर्म मतलब कहने का मतलब है कि इसमें टेंथ पास के लिए वो भी इसमें कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी बोर्ड से, ये सीमा बताई गई है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छी इसमें अलग अलग पोस्ट पर वैकेंसी रहने वाली है, जो आपको इसमें अच्छा लगे उसमें आप डाल सकते हैं।
और तो इसमें आपको सारा ही मेंशन इसमें किया हुआ है, जैसा आपको पोस्ट अच्छी लगे तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो मेरे दिमाग से अगर आपने टेंथ अगर पास कर ली है तो उसमें फील्ड वर्क में उसमें अप्लाई कर सकते हैं। और असिस्टेंट अकाउंट ऑफिसर इसमें है, एक वैकेंसी है और आपकी सैलरी है सेवन मतलब सेवन्थ लेवल की इसमें आपको सैलरी मिलने वाली है। इसमें काफ़ी इसमें जिक्र किया हुआ है, worker knowledge and Tally will get pro preference, मतलब टैली आना चाहिए, ठीक है। Bachelor of degree any subject होनी चाहिए, पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, चाहिए maintenance of account account in government, ठीक है। इसमें की अगर बात करें तो चालीस साल इसमें एज है, ठीक है। अगर आप इसमें कहने का मतलब यह है कि <clears throat> कहने का मतलब है कि इसमें आप क्या करेंगे, इसमें आपका जो आपकी इसमें ज्वाइनिंग होने वाली है ना, इसमें कोई फिजिकल होने वाला है, सिर्फ इसमें आगे आपकी ज्वाइन होगी तो सिर्फ होगी आपकी रिटर्न एग्जाम। अगर आप रिटर्न एग्जाम क्वालिफाई कर देंगे तो इसमें आपकी इसमें नौकरी पक्की है, ठीक है। अगर हम बात कर लेते हैं इसमें जो डेट ऑनलाइन मतलब कब हुआ, कब से कब तक चलने वाला है, ठीक है। अगर हम ऑनलाइन स्टेट सबमिशन कब से हुआ है तो ये ग्यारह नवंबर से होने वाला है, कब तक चलने वाला है, तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक चलने वाला है। और last date and time of receipt of online तीस मतलब तीस ग्यारह दो हज़ार तक कब तक रहने वाला कि ये ग्यारह रात के ग्यारह पैंतालीस तक ये चलने वाला है। और last date and time work making online fee payment मतलब पेमेंट कर सकते हैं तो कितना कर सकते हैं, एक बारह दो हज़ार तेईस ग्यारह बजे तक इसमें क्या है कि आप पेमेंट काट सकते हैं, ठीक है। अगर बात बात कर लेते हैं इसमें tentative date of download the admit card for CBT, मतलब आप अपना डाउनलोड मतलब एडमिट कार्ड कब इसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो ये कहा है फर्स्ट वीक ऑफ दिसंबर। कहने का मतलब यह है कि आप फर्स्ट वीक जो दिसंबर का है फर्स्ट वीक में आप अपना डाउनलोड कर सकते हैं एडमिट कार्ड, ठीक है। और नीचे इसमें बात कर लेते हैं schedule of computer based exam जो कब होने वाला है, सेकेंड वीक में रहने वाला है। और क्लियर्स ऑफ रैंक लिस्ट ये थर्ड वीक में रहने वाली है। और इसमें बात कर लेते हैं सक्सेस कंडीशन मतलब फोर्थ वीक में। कहने का मतलब है दो महीने में आपकी इसमें सारा ही कुछ आपका रिजल्ट वगैरह सब आपका ज्वाइनिंग हो जाएगी, ठीक है। काफ़ी अच्छा है प्रोसेस, काफ़ी स्पीड में होगा इसमें। और मैं तो यही सजेस्ट करूंगा जो आप इसमें एलिजिबल है उसमें ज़रूर उसमें फॉर्म अप्लाई कीजिए, उसका टेस्ट दीजिए और इसमें अपनी नौकरी पक्की कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं दोस्तों नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।